हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, Kiran Shahppuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की Love Tarot Reading। चलिए taurus, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है ट्रैप्ड, और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या September स्टार्टिंग में मन ही मन आप थोड़ा सा बंधा हुआ महसूस कर रहे हैं। कुछ taurus के लिए लिटरली हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि इस सिचुएशन में, इस सर्कमस्टांस में फंस गए, इसमें से निकलना चाह रहे हैं। फिर से कहूँगी थोड़े से मायूस होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के घबराएं ना, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ September स्टार्टिंग की एनर्जीज़ हैं। अभी बहुत सारे कार्ड्स हैं, आपके Partner की भी एनर्जीज़ देखनी है, September मंथ में क्या हो रहा है वो भी देखना है, और आपके लिए भी बहुत सारे अभी कार्ड्स और हैं। तो यहाँ पर देखिए सिर्फ कुछ टाइम से और September स्टार्टिंग के लिए ऐसी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, और शायद इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी जस्टिस का कार्ड कहता है September स्टार्टिंग में आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। इनफैक्ट देखिए मिड September तक के लिए ही इमोशंस, फीलिंग्स कहीं मिसिंग रहते हुए दिख रही हैं। अब देखिए इसके लिए भी सब taurus के लिए डिफरेंट रीजंस रह सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है पीछे आप बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे थे और कहीं September मंथ में या फिर मिड September तक आपको ऐसा लग रहा है कि बस यू नो ये इमोशंस बड़ी तकलीफ़ देती हैं, परेशान करती हैं और इनकी वजह से ही मसले होते हैं। अब थोड़ा सा माइंड से भी चीज़ों को डील करना है। अब सिर्फ और सिर्फ दिल की नहीं सुननी है, दिमाग की भी सुननी है।
और कहीं देखिए दिमाग की ही सुनते हुए आप दिख रहे हैं और दिमाग से ही ज़्यादा चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। और दूसरी बात देखिए जस्टिस का कार्ड कहता है आप अब फेयर होना चाहते हैं। अब देखिए यहाँ पर फेयर होने का मतलब भी सब taurus के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है पीछे आपको ऐसे लग रहा था कि भाई आपके साथ चीज़ें अनफेयर हो रही हैं, जो आप डिज़र्व करते हैं आपको नहीं मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा था कि भाई Partner के साथ चीज़ें अनफेयर हो रही हैं आपकी तरफ से या फिर सर्कमस्टांसेस सिचुएशन की तरफ से आपके Partner के लिए चीज़ें कहीं you know नहीं फेयर हो रही थी या किसी भी तरीके का इनजस्टिस रह रहा था। तो देखिए दोनों ही सिनेरियो में कहीं जस्टिस आप मेंटेन करना चाह रहे हैं। अगर आपके साथ अनफेयर हो रहा था तो आप खुद के साथ फेयर होना चाह रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है मुझे ऐसे डिसीजंस लेने हैं, ऐसी चॉइसेस लेनी है जो you know मेरे को बैक सीट पे ना रखें, या फिर जो मेरे लिए जस्टिस लेकर आए, मेरे लिए चीज़ों को अनफेयर ना करें, या फिर ऐसी ही एनर्जीज Partner के लिए हो सकती हैं। अगर आपको लग रहा है Partner के साथ कहीं किसी तरीके का इनजस्टिस हो रहा है, कोई डिसीजन कोई चॉइस हो सकता है लेनी है, हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को देखते हुए वे करते हुए आप डिसीजन चॉइसेस ले रहे हैं। क्वीन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड भी फिर से लॉजिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है और इमोशंस फीलिंग्स के मिसिंग होने की बात करता है। डीपर लेवल के लिए पॉज का कार्ड कहता है कि या तो मन ही मन आपको ऐसे लग रहा है कि भाई थोड़ा सा ना अभी पॉज ले लो, रुक जाओ, अभी हफड़ तफड़ में कुछ भी मत करो, या फिर अभी बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स मत लो। और जो भी सोच एक चल रही है ये लॉजिकल माइंड से ड्रिवन है, यानी कि दिल की आवाज़ नहीं है, ये आपके दिमाग की आवाज़ है। और देखिए कभी-कभी हमें दिमाग की आवाज़ सुननी भी पड़ती है। ऐसा नहीं है कि हमेशा लव रिलेशनशिप्स में दिमाग की आवाज़ गलत बात कहती है। इनफैक्ट आइडियल सिचुएशन होती है हार्ट और माइंड का बैलेंस। अगर आप बहुत दिल की सुनते हैं वो भी गलत है, बहुत दिमाग की सुनते हैं वो भी गलत है। अगर आप शुरू से ही हार्ट और माइंड दोनों का बैलेंस बना के चलते हैं ना, तो आपका Relationship ज़्यादा बेहतर रहता है। तो यहाँ पे देखिए अगेन पॉज का मतलब है कि रुक रहे हैं थोड़ा सा, इक्का दुक्का के लिए हो सकता है ब्रेकअप करना चाह रहे हैं, नहीं तो ओवरऑल के लिए कहीं देखिए पॉज का मतलब ब्रेकअप नहीं होता है। पॉज का मतलब होता है कि उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी रुकना चाह रहे हैं। And four of cups reverse का कार्ड कहता है कि कहीं इमोशनली बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं, एक मोनोटनस सी बोर्डम वाली एनर्जीज Relationship में या पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे एंथुजियाज्म नहीं है, एक्साइटमेंट नहीं है, थोड़ा सा मोटिवेशन मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। और इसका मतलब ये नहीं है कि आपके एक्सटर्नल फ्रंट में कोई भी चीज़ ख़राब चल रही है। इनफैक्ट जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, आसपास सब कुछ बहुत बेहतर है, सब कुछ बढ़िया है, लेकिन कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस जॉय नहीं दे पा रही है।
और अगर आपके Partner के साथ आपकी किसी भी लेवल पे लड़ाई चल रही है, इश्यूज चल रहे हैं, मसले चल रहे हैं, कोल्ड वॉर चल रही है, हॉट वॉर चल रही है, तो मन ही मन के लिए रिकन्सिलिएशन का कार्ड कहता है आप उनके साथ चीज़ों को रिजॉल्व करना चाहते हैं, आप उनके साथ रिकन्सिलिएशन चाहते हैं, आप दोबारा से उनके साथ कनेक्ट करना चाहते हैं उसी तरीके से जैसे Relationship की स्टार्टिंग में आपने कनेक्ट किया था, जैसे यू नो स्टार्टिंग में एक लव केयर आप उनके लिए महसूस करते थे या फिर वो आपके लिए महसूस करते थे। तो कहीं फिर से मैं कहूँगी आप रिकन्सिलिएशन चाह रहे हैं, लेकिन अपनी तरफ से सरफेस लेवल के लिए फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। कितनी बार ये होता है ना, हमारी बड़ी एक डिज़ायर होती है किसी चीज़ के लिए, लेकिन हम उस डायरेक्शन में करते कुछ नहीं हैं। taurus ऐसा ही आपके लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फॉरगिवनेस, और ये कार्ड कहता है अगर आपसे कोई गलती हुई है तो आपके Partner चाह रहे हैं कि भाई आप उनसे गलती मांगें और यू नो अपोलोजाइज़ करें, और अगर उनसे कोई गलती हुई है तो वो माफ़ी मांगना चाहते हैं। या ये भी हो सकता है कि मन ही मन उन्होंने आपको फॉरगिव कर दिया है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए देखिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है उनको लगता है वो थक चुके हैं इस Relationship से या फिर सर्कमस्टांसेस से या सिचुएशन से या आपसे, और अब उनके अंदर उतनी हिम्मत नहीं है कि वो इस Relationship में दोबारा आएँ या फिर दोबारा उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स लें। अब देखिए यहाँ पे डिपेंड करेगा कि ये जो मसला है, ये जो लड़ाई है, ये जो एक इशू चल रहा है वो कितना छोटा है, कितना बड़ा है। अगर छोटा है तो आपके Partner अपनी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेना चाह रहे हैं और हो सकता है उन्होंने पीछे बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स ले, और अगर बड़ा है तो कहीं उन्होंने गिव अप कर दिया। इनफैक्ट दोनों ही सिनेरियो में वो गिव अप करके बैठे हुए हैं कि भाई मैंने तो नहीं आगे बढ़ के पहल करनी है। और कहीं देखिए इररिकंसिलेबल का कार्ड कहता है उनको शायद मन ही मन लग रहा है कि इस Relationship में अब कुछ हो नहीं सकता, चीज़ें ठीक नहीं हो सकती, जो ख़राब हो गया, जो बिगड़ गया वो अब सुधर नहीं सकता। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ऐसा है, मैं ये कह रही हूँ कि ऐसा आपके Partner को लगता है या वो मन ही मन ऐसा महसूस करते हैं, और शायद इसीलिए यहाँ पे टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है अपनी तरफ से एक डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं, उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे जैसे लेते हैं या लेते थे, उस तरीके से आपसे अपनी फीलिंग्स लव नहीं एक्सप्रेस कर रहे जैसे करते थे या फिर करते हैं, और कहीं एक दूरी सी बना के चल रहे हैं। एंड एंड September के लिए मून एंड हॉट मेस के कार्ड्स कहते हैं कहीं ऐसा करके वो खुश तो नहीं हैं, बहुत उदास हैं, मायूस हैं, बहुत एक फियर उनके मन में है, इनसिक्योरिटीज़ हैं, कंफ्यूज्ड हैं, और उनकी लाइफ भी एक मेस हुई पड़ी है। जैसे बोलते हैं ना कि एक उथल पुथल, ऊबड़ खाबड़, मतलब they are not at peace with themselves. उनके मन में सुकून नहीं है, उनके मन में चैन नहीं है आपके बगैर taurus.
और अब देखते हैं कि September मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए September मंथ के लिए यहाँ पे ten of swords and internet के कार्ड्स कहते हैं जो भी पुरानी चीज़ें हैं वो किसी लेवल पे एंड करके आप दोनों ही एक दूसरे के साथ चीज़ों को बेहतर करना चाह रहे हैं। आप दोनों में से किसी एक की एनर्जीज हो सकती हैं। कहीं देखिए कुछ तो पुरानी चीज़ें एंड होती हुई दिख रही हैं जो स्पेशली परेशान कर रही थी, जो इस Relationship में इश्यूज क्रिएट कर रही थी, जिन बातों की वजह से आप दोनों के बीच में इश्यूज हो रहे थे, किसी लेवल पे वो एंड हो रही हैं, एक नई बिगनिंग हो रही है। अब देखिए ये एंडिंग एंड नई बिगनिंग सबके लिए डिफर करेगी। और यहाँ पे इंटरनेट का कार्ड कहता है शायद इंटरनेट पे आप लोग ज़्यादा एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। अब यहाँ पे फिर से किस लेवल पे आपका Relationship है उस हिसाब से ज़्यादा चीज़ें डिपेंड करेंगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आप लोगों के बीच में वाकई में बिल्कुल लड़ाई हो चुकी है, बात नहीं कर रहे हैं, तो सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक दूसरे को स्टॉक कर रहे हैं, देख रहे हैं, और कभी-कभी ना एक अनसेट सी कम्युनिकेशन भी लवर्स के बीच में होती है, तो वो होती हुई दिख रही है। क्योंकि देखिए सोल लेवल पे तो कनेक्शन होता ही होता है, जब आप किसी से प्यार करते हैं, कोई आपसे प्यार करते हैं, तो इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं। और अगर आप लोगों की बातचीत है, लॉन्ग डिस्टेंस है, तो सोशल मीडिया के थ्रू ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे एक दूसरे की पोस्ट ज़्यादा देख रहे हैं, उनसे कुछ मीनिंग्स निकालते हुए देख रहे हैं, तो मतलब कहीं इंटरनेट से कनेक्टेड रहते हुए दिख रहे हैं। एंड मिड September के लिए यहाँ पे finances and page of pentacles का कार्ड कहता है कि या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करियर प्रोफेशनल फ्रंट पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या मनी, पैसे, फाइनेंसेस इस Relationship को किसी लेवल पे इफेक्ट कर रहे हैं, या फिर बहुत ही प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आप दोनों में से कोई है कि आप दोनों एक दूसरे से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर आप लोग चीज़ों को डील कर रहे हैं और बहुत छोटे-छोटे कदम you know आगे बढ़ाते हुए दिख रहे हैं। एंड September के लिए देखिए टेक अ रिस्क का कार्ड कहता है शायद मन ही मन आप दोनों ही या आप दोनों में से कोई एक रिस्क लेना चाहते हैं, थोड़ा सा, अम, दूसरे जन से कनेक्ट करना, या देखिए किसी भी तरीके का रिस्क होता है, हो सकता है। फिर से कहूँगी जिस भी लेवल पे आपका Relationship है, जो भी आपके सर्कमस्टांसेस सिचुएशंस हैं, कहीं अगर पीछे बहुत सेफ चल रहे थे, सिक्योर चल रहे थे, बहुत ज़्यादा एक you know risk नहीं लेना चाह रहे थे, तो कहीं एंड September में या September मंथ में रिस्क लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कुछ चीज़ें पीछे आप लोगों के बीच में काफ़ी ख़राब हुई हैं, या कुछ के लिए हो सकता है September मंथ में हो रही हैं और उसी पे ही ज़्यादा फोकस करते जा रहे हैं। तो देखिए आपके लिए रिकंसिलिएशन का कार्ड है, आपके Partner के लिए फॉरगिवनेस का कार्ड है और यहाँ पर September मंथ के लिए फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। ये तीनों ही कार्ड का कॉम्बिनेशन कहता है कि कुछ गलतियाँ तो taurus आपसे हुई है या आपके Partner से हुई है और उसी को सॉर्ट आउट करने में, उसी को सॉल्व या रिजॉल्व करने में फोकस है, कहीं करना भी चाह रहे हैं, लेकिन जो भी पुरानी बातें हैं, पुरानी चीज़ें हैं जो आपको हर्ट करी या फिर उनको हर्ट करी, वो दिल से नहीं निकाल पा रहे हैं। और देखिए यहाँ पर फाइव ऑफ कप्स के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो ये फिगर के पास फाइव कप्स हैं, जिसमें से तीन तो गिरे हुए हैं लेकिन दो खड़े हुए हैं। और जब भी भी you know ये कार्ड आता है, मैं यही कहती हूँ ऑल इज़ नॉट लॉस्ट. अभी ये Relationship में वो एक सिचुएशन नहीं आई कि ये ख़त्म ही हो जाएगा या चीज़ें ठीक नहीं होंगी, जैसे कि हमने आपके Partner के कार्ड में देखा इररिकंसिलेबल, यानी कि वो सोच रहे हैं कि अब चीज़ें ठीक ही नहीं हो सकती, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप लोग पॉजिटिवली एफर्ट करते हैं, पॉजिटिवली you know एक इनिशिएटिव्स एक्शन लेते हैं और एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं, चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, तो इस Relationship में बहुत कुछ है जिस पे वर्क करके चीज़ों को बेटर करा जा सकता है। तो ये था taurus आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।